11 दिन पानी में उबाल कर पी लो, 100 साल तक सुगर रो, कोलोस्ट्रोल, पेट के रो, मोटापा, कमजोर आखें और ये दिन से जुड़े बीमारियां आपको कभी नहीं होंगी नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे जिस नुस्खे का परियोग करके आप अपने सरीर की हर त्रहें की बीमारी का इलाज कर सकते हैं और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना सकते हैं दोस्तो इस नुस्खे को बताने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आप किसी भी विमारी के लिए दवा लेने चाहते हैं जैसे सुगर, कोलोस्टॉल, पेट के रोग, मोटापा, हार्ट ब्लोकेस, किसी भी प्रकार की आप दवा लेना चाहते हैं तो इस वीडियो में जो नंबर चल रहा है, आप उस नंबर पर कोल करके अपने घर पर ही दवा मंगासते हैं तो चले दोस्तो जानते हैं इस नुस्खे के बारे में दोस्तो ये नुस्खा आपके सरीर के लिए एक वरदान की त्रहे काम करेगा आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सक्ती को बढाने का काम करेगा और दोस्तो यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सक्ती हाई होगी तबा बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तो इस नुस्खे की जो मुखे समगरी है वो है दोस्तो जीरा और दोस्तो जीरा खाने के फाइदे कौन नहीं जानता दोस्तो जीरा आज भी हमारी रिसोई में मसाले का एक एहम हिस्सा है और हर घर के किचन में असानी से मिल भी जाता है और दोस्तों ये कोई मेहंगी चीज भी नहीं है यनि आपकी रिसोई में ये उपलब्ध है बस आपको जरूरत है इस नुस्खे के परियोग की और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बनाने की एड़ी से लेकर चोटी तक के अपने सरीर को निरोगी बनाने की तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस नुस्खे को लेने से आपको फाइदा क्या क्या होगा उसके बाद बताएंगे कि आपने इस नुस्खे को अपने घर पर ही बनाना कैसे है खून की कमी दोस्तों यदि आपके सरीर में खून की कमी है और आप अपने सरीर की इस खून की कमी का इलाज करना चाहते हैं इसके साथ में आपके पूरे सरीर के खून को साप करना चाहते हैं उसको पतला करना चाहते हैं तो दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए एक वर्दान की त्रह काम करेगा क्योंकि इस नुस्खे में जो मुखे समगरी है वो है जीरा और जीरा हमारे सरीर में खून की कमी का इलाज करता है और दोस्तों यदि आपके सरीर में खून की कमी नहीं होगी आपका खून पतला होगा आपका खून साप होगा उसके अंदर किसी भी त्रह क कोई गंदगी भी नहीं होगी तो दोस्तों आपके चहरे पर नया गलो आ जाएगा आपकी उमर बढ़ने की प्रकिरिया रुक जाएगी और आप बहुत त्रहे की बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तों हमारे सरीर में देड़ सो त्रहे की बीमारिया इस खून की गंदगी के कान और इस खून की कमी के कान हमारे सरीर में पैदा होती है दोस्तो जितनी भी हमारे चेहरे पर फूंशिया ये चेहरे के खराब होना ये कोई भी बिमारी होती है तो इसका सबसे बड़ा रीजन होता है जिसको beauty-related problem कहते हैं वो सबसे बड़ा रीजन होता है खून की गंदिगी के कान ही हमारे स्रीर पर होती है और यदि आपकी ये समस् निखर जाएगा दोस्तो आप 50-55 की उमर में भी 20 के दिखाई देंगे diabetes की बीमारी दोस्तो यदि आपको sugar की बीमारी है और इस आप sugar की बीमारी को तो control करना ही चाहते हैं इसके साथ में इस बीमारी के complication से भी बचे रहना जाती है जैसे इसके complication में आपका खून गाड़ा हो जाता है आपको heart blockage हो जाती है या kidney की बीमारी आपको लग जाती है तो दोस्तो इसमें भी ये नुस्खा आपके लिए वरदान की त्रह काम करेगा और आपके sugar level को बिलकुल control करने का काम करेगा और इस sugar की जो complication होते हैं आपको उन सब से बचाएगा आपके स्रीर की कमज सामगरी हैं वो है दोस्तो जीरा और जीरी के साथ इसमें आप दो सामगरी और प्रयोग रहे हैं जिससे आपका metabolism boost होगा और आपका मोटापा आपके पेट की चर्वी मक्खन की इत्रहें पिंगल जाएगी और दोस्तों ये मोटापा भी हमारे सिरीर की बहुत त्रहें की बी बीमारियां लग जाती हैं और ये नुस्का आपकी इस समस्या का समाधान करेगा यानि आपके पूरे सरीर को निरोगी बनाने का काम करेगा दोस्तों कि आपको cholesterol की समस्या है आपके सरीर में bad cholesterol बहुत अधिक बड़ा हुआ है तो दोस्तों तब भी आप इस नुस्के का सेव कर सकते हैं क्योंकि इससे आपकी bad cholesterol की समस्या दूर हो जाएगी और यदि आपको cholesterol की कोई समस्या नहीं होगी तब ना तो आपको heart blockage आएगी और नहीं आपको heart attack आने का डर रहेगा क्योंकि दोस्तों heart attack यानि दिल की बिमारियों की मुख्खे कान होता है या तो cholesterol की समस्या ह और इसले होती और इससे दूनों ही समस्यां आपकी दूर हो जाएंगी यानि हाइभी की समस्या भी दूर होगी और पी पजोर बोश्था कि यप को अपने घर पर ही बना सकते हैं और इसको सुवे खाली पर इसका सेवन कर सकते हैं और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो इससे आपका पांचन मजबूत होगा जिससे आपको पेट सेड़ा कोई भी रोग नहीं होगा यानि आप पेट के सबी तरहेंगे रोगों से बचे दोस्तों यदि आपकी आँखों की रोजनी कमजोड है और आ अप अपनी आँखों की रोजनी को बढ़ाना चाहते हैं इसके साथ में जैसे आपकी आँखों से पानी आता है जैसा आप कोई भी बाइक वगरा इस्प्रेश्यल पर चलाते हैं तो दोस्तों, ये नुस्कhा उ माड़िया कमजौर हैं तो दोस्तों उसको भी ईलाज करने का काम करेगा यनिंट ब lö्ले की और वह एक नूस्गा इतनी सारे विमारियों में काम कैसे करे गाएं तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि हम जो बाते करते हैं जी हम इसको मेन परियोग करते हैं मसाले के रों में परन्तु इसके हर बीमारे में कुछ न कुछ फाइदे नजराते हैं। और दोस्तों वे फाइदे यदि आप इसके साथ दो इनिग्रेडेंट और मिला दें तो वो फाइदे और भी आधिक बढ़ जाते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि अब आपने इस नुस्खे को अपने घर पर बनाना कैसी है। दोस्तों आपने क्या लेना है एक चमच जीरा लेना है और जीरा लेकर आप रात भर के लिए एक गिलास पानी में डाल कर उसको बिगो कर रखते हैं। और सुबह जब आप उठें उसको आग पर उबलने के लिए रखते हैं। और जब वह अच्छी तरह से उबल जाए तब उसको आग से नीचे उतार कर एक गिलास में डाल लें जैसे कि यह हमने डाल लिया। अब आप उसमें एक से डेड़ चमच आप एपल सैडर विने कर मिला दें। और एक चमच मिला दें सहद प्योर सहद और दोस्तों यह आपका नुस्खा रेडी हो गया। और इस बात का ध्यान रखना है आपको कि सहद मिलाने के बाद इसको दोबारा गरम नहीं करना है। आपको ऐसे ही इसका सेवन करना है। और दोस्तों यदि आप इस नुस्खे का प्रियोग करेंगे तब आपका पूरा सरीर बिलकुल निरोगी बन जाएगा। आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती बढ़ जाएगी और आप अपने सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर देंगे। तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रियोग करें और अपने सरीर को बिलकुल निरोगी बना दें अपने सरीर की हर त्रहें की बिमारी से बचे रहें तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियों अगर आ आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों.